पंचानवे अकैटमिक अवार्ड यानि ऑसकर 2023 में भारत ने अपना डंका बजा दिया है ऑसकर 2023 में भारतिये फिल्म आर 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 नहीं इध्यास रज़ दिया है इस साल डारेक्टर एस एस राम मॉलीन की फिल्म आरार के गाने नाटू नाटू को बेस्ट ओरिजनल सॉंग्स केटेगरी में नमंकित किया गया था यह वार्ड जीत कर म्यूजिक कंपोजर एमम किरावानी ने भारति जनता का सीना गर्व से चोड़ा कर दिया है इसके अलावा ऑसकर 2023 में भारत क की शॉर्ट डोकुमेंटरी फिल्म दे एलिफेंट इस पर ने भी अवार्ड जीता है प्रोडूसर गुनीत मोंगा की इस फिल्म को खुब प्यार दिया गया दिपिका पादिकॉन इस अवार्ड सेरेमनी में बतौर प्रेजेंटर पहुंची थी नाटू नाटू की लाइफ इससे पता चलता है कि भारती सिनेमा कितनी दूरी तक जा सकता है किरवानी भाई और चंदरबास भाई को बढ़ाई हमारे कहानीकार राजमॉली और प्यार देने वाले दर्श को के बिना ये मुम्किन नहीं था मैं फिल्म द एलिमेंट गुइट्सपर को भी बढ़ाई दे इस दुरहन सभी ने फिल्म के एक्टर चैंडविक बैंजमन को याद किया चैंडविक बैंजमन का निधन साल 2020 में कैंसर से जंग के बाद हुआ था अपनी इमोशनल परफॉर्मेंस के लिए रिहाना को स्टेंडिंग अवार्ड भी मिला इसी के साथ दूसरी और चीज ये रही कि बॉलिवूड एक्ट्रेस दिपिका बादुकॉंग ने नाटू नाटू गाने की लाइब परफॉर्मेंस का एलान ओसकर 2023 के स्टेज पर ही किया आरारार के इस गाने ने दुनिया भर को अपना दीवाना बना दिया है सिंगल कार भैरव और राखुल ने इ खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अजप्रकाश टीवी और बेल आइकन दबाना न भूलें